आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। पहले मुख्य समाचार। भारत असीमित अवसरों का देश है, ब्राजील में उद्योगपतियों से कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। प्रदेश भर में आज नेशनल लोक अदालत आयोजित की जाएँगी, बिजली से संबंधित प्रकरणों का होगा निराकरण। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की 130वीं जयंती आज प्रदेश भर में आयोजित होंगे कई कार्यक्रम। और इंदौर के होलकर स्टेडियम में भारत और बांग्लादेश के बीच पहला क्रिकेट टेस्ट मैच आज से। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रिक्स देशों के उद्योगपतियों से भारत में विशेषकर इसके ढांचागत विकास में निवेश करने का अनुरोध किया है और कहा कि भारत विश्व की सर्वाधिक खुली और निवेश अनुकूल अर्थव्यवस्था है। ब्राजील की राजधानी ब्रासिलिया में ब्रिक्स व्यापार मंच के समारोह को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि राजनीतिक स्थिरता, आशावादी नीति और व्यापार अनुकूल सुधारों के कारण ऐसा हुआ है। उन्होंने कहा कि भारत असीमित अवसरों का देश है। श्री मोदी ने कहा कि ब्रिक्स के पाँचों देशों ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका ने वैश्विक आर्थिक मंदी के बावजूद आर्थिक विकास किया है। ब्रिक्स देशों की विश्व के आर्थिक वृद्धि में आधी भागीदारी है। केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने कहा कि कर्मचारी राज्य बीमा निगम ईएसआईसी की प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान के साथ साझेदारी से 102 जिलों में ईएसआई कार्ड धारकों को बेहतर चिकित्सा सेवा प्रदान की जा सकेगी। श्री गंगवार ने कल दिल्ली में ईएसआईसी डेंटल कॉलेज और अस्पताल में तीसरे दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि ईएसआईसी ने अस्पताल खोलने के लिए नियमों में ढील दी है और जहाँ बीस हजार कार्ड धारक मौजूद हैं, वहाँ तीस बिस्तरों वाला अस्पताल बनाया जा सकता है। प्रदेश भर में आज नेशनल लोक अदालत आयोजित की जाएँगी। लोक अदालत में बिजली चोरी एवं गड़बड़ी से संबंधित मामलों का समझौते के आधार पर निराकरण किया जाएगा। बिजली कंपनी द्वारा बिजली उपभोक्ताओं से अपील की गई है कि कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए उपभोक्ता लोक अदालत में समझौता करने के लिए संबंधित बिजली कार्यालय से संपर्क करें। बिजली वितरण कंपनी ने बिजली अधिनियम 2003 की विभिन्न धाराओं में दर्ज बिजली चोरी और गड़बड़ियों के मामलों से जुड़े लोक अदालत में समझौता शर्तों का मसौदा जारी कर दिया है। लोक, लोक अदालत में मामलों के निपटारे पर बिजली कंपनी ने बकाया जमा करने पर छूट देने का फैसला किया है।
इंदौर जिला प्रशासन ने नई पहल करते हुए मृतक के परिजनों को शासन की योजनाओं की जानकारी देने के लिए सहकार नाम से एक ऐप शुरू किया है। कलेक्टोरेट सभाकक्ष में कल कार्यशाला आयोजित कर सहकार ऐप के बारे में नगरीय और ग्रामीण स्थानीय निकाय के अधिकारी कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया गया। इंदौर जिला पंचायत की मुख्य कार्यपालन अधिकारी ने इस ऐप की जानकारी देते हुए बताया कि सहकार डैशबोर्ड में नागरिकों की स्क्रीनिंग और योजना की जानकारी, योजना की प्रक्रिया, आवश्यक दस्तावेज, मृतक से संबंधित जानकारी जैसे उसका व्यवसाय, बीपीएल, एपीएल, अंत्योदय, वह विवाहित है या नहीं, आयकर दाता है या नहीं आदि के अनुसार एक नागरिक प्रोफाइल बनाकर उसके आश्रितों को पात्र योजनाओं की जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। हिंदुजा उद्योग समूह प्रदेश में सात हजार करोड़ रुपए की लागत की अशोक लीलैंड ट्रक निर्माण की इकाई लगाने पर विचार कर रहा है। हिंदुजा समूह के चेयरमैन गोपीचंद पी हिंदुजा ने कल लंदन में प्रदेश के प्रमुख सचिव उद्योग डॉक्टर राजेश राजौरा से चर्चा में यह जानकारी दी। ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ लॉर्ड्स में हुई मुलाकात में इस इकाई की प्रदेश में स्थापना कर चर्चा के लिए श्री हिंदुजा ने डॉक्टर राजौरा को शुक्रवार को लंदन स्थित हिंदुजा उद्योग समूह के मुख्यालय में चर्चा के लिए आमंत्रित किया है। प्रमुख सचिव डॉक्टर राजौरा ने बताया कि अशोक लीलैंड ट्रक की प्रदेश में प्रस्तावित इकाई की स्थापना होती है तो चार हजार से लेकर पांच हजार करोड़ रुपए के पूंजी निवेश की ऑटो इंडस्ट्रीज इंसिलरी भी प्रदेश में आएगी। डॉक्टर राजेश राजौरा की प्रसिद्ध उद्योगपति लॉर्ड स्वराज पॉल से भी मुलाकात हुई। इसके पहले डॉक्टर राजौरा ने कल इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स की ब्रिटिश पार्लियामेंट में आयोजित बैठक में मध्य प्रदेश का प्रेजेंटेशन दिया।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की 130वीं जयंती आज देश भर में मनाई जा रही है। इस मौके पर प्रदेश भर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। पंडित नेहरू की जयंती बाल दिवस के रूप में भी मनाई जाती है। राज्यपाल लालजी टंडन और मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बाल दिवस पर बच्चों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। राज्यपाल ने अपने संदेश में कहा कि देश का हर बच्चा शिक्षित हो और उसका भविष्य उज्जवल तथा समृद्ध हो। राजधानी भोपाल के रोशनपुरा चौराहा स्थित उनकी प्रतिमा पर सुबह साढ़े दस बजे पुष्पांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया है। प्रदेश कांग्रेस उपाध्यक्ष संगठन प्रभारी चंद्र प्रभाष शेखर ने बताया कि मुख्यमंत्री कमलनाथ इस कार्यक्रम में शामिल होंगे और नेहरू की प्रतिमा पर माल्यार्पण एवं पुष्प अर्पित कर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। वहीं कांग्रेस कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री के साथ ही कांग्रेस नेता नेहरू जी को पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। सभी आंगनवाड़ियों में बाल रंग मेले का आयोजन किया जा रहा है। प्रदेश के लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री तुलसीराम सिलावट ने राजधानी भोपाल में डेंगू और मलेरिया की रोकथाम तथा इससे बचाव के लिए किए जा रहे प्रयासों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने जन जागरूकता अभियान चलाने के निर्देश दिए हैं। श्री सिलावट ने डेंगू और मलेरिया से प्रभावित राजधानी के 22 क्षेत्रों में डोर टू डोर सर्वे का काम तेजी से पूरा करने के लिए कहा है। श्री सिलावट ने भोपाल के जेपी अस्पताल में एलाइजा टेस्ट की क्षमता को और अधिक बढ़ाने के निर्देश दिए। कलेक्टर तरुण पिथोड़े ने समीक्षा के दौरान बताया कि भोपाल में डेंगू नियंत्रण के लिए पिचासी वार्डो को 19 जोन में बांटा गया है। प्रत्येक जोन के लिए एक नियंत्रण दल का गठन किया गया है, जिसमें 10 से 12 अधिकारी कर्मचारी शामिल हैं। बैठक में बताया गया कि पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष प्रदेश में डेंगू प्रकरणों में कमी देखी गई है। सहकारिता और सामान्य प्रशासन मंत्री डॉक्टर गोविंद सिंह आज सहकारिता भवन में ग्रामीण सहकारिता के माध्यम से नवाचार संगोष्ठी का शुभारंभ करेंगे। किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री सचिन यादव कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे। राज्य सहकारी बैंक के प्रशासक अशोक सिंह ने कल बताया कि छियासठवें अखिल भारतीय सहकारी सप्ताह के अंतर्गत यह राज्य स्तरीय संगोष्ठी आयोजित की जा रही है। भारत और बांग्लादेश के बीच दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला का पहला मैच आज से इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। टेस्ट क्रिकेट में पहली बार गुलाबी गेंद से मैच खेला जाएगा। इस मैच का आकाशवाणी से आंखों देखा हाल सुबह नौ बजकर तीस मिनट से राजधानी और एफएम रेनबो से प्रसारित किया जाएगा। इंदौर के क्रिकेट प्रेमियों में इस टेस्ट मैच के लिए खासा उत्साह है। इंदौर प्रशासन ने सुरक्षा के लिए पंद्रह सौ से ज्यादा पुलिसकर्मियों को तैनात किया है। इंदौर के होलकर स्टेडियम पर इकलौता टेस्ट 2016 में भारत न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश के खेल मंत्री जीतू पटवारी कल नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में खेल मंत्रियों के सम्मेलन में शामिल होंगे। प्रदेश सरकार ने देवास जिले की पिपलरावा और टोंक खुर्द नगर परिषद का कार्यकाल खत्म होने पर प्रभावी प्रशासकों की नियुक्ति की है। मुरैना जिले में इस साल रबी सीजन की फसलों की बुआई दो लाख इकहत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र में किए जाने का लक्ष्य है और खरगोन के महेश्वर में चल रहे छब्बीसवें निमाड़ उत्सव के तीसरे दिन कल ओडिसी नृत्य समूह द्वारा प्रस्तुति दी गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भारत असीमित अवसरों का देश है, ब्राजील में उद्योगपतियों से कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
प्रदेश भर में आज नेशनल लोक अदालत आयोजित की जाएंगी। बिजली से संबंधित प्रकरणों का होगा निराकरण। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की 130वीं जयंती आज प्रदेश भर में आयोजित होंगे कई कार्यक्रम। और इंदौर के होलकर स्टेडियम में भारत और बांग्लादेश के बीच पहला क्रिकेट टेस्ट मैच आज से। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।